तो भाई लोग आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं Ahuja Lxa6000 का सेटिंग और कनेक्शन हम कैसे करेंगे बैक पैनल में, जैसे कि bridge mode, parallel mode, stereo mode में हम कैसे चलाएंगे। अगर हम बेस चलाते हैं तो उसका सेटिंग हम कैसे करेंगे जो हमें काफ़ी अच्छा बेस मिल सके बिना किसी क्रॉसओवर के। तो ये सारी चीज़ हम जानने वाले हैं, लेकिन उससे पहले हम कमेंट देख लेते हैं भाई का। तो यहाँ पर मोहित भाई का कमेंट है, सर Lxa6000 का सेटिंग समझाएं। तो चलिए आज के वीडियो में हम सारा चीज़ कवर करने की कोशिश करेंगे कि जो आपका सेटिंग होता है पीछे का कनेक्शन आपको कैसे करना है एंड यहाँ पर सेटिंग आपको कैसे करना है, बेस के लिए टॉप के लिए कैसे आपको कनेक्शन रखना है, यहाँ पर आप लाइव प्रोग्राम में चलाते हैं तो कैसे कनेक्शन करना है, ज़्यादा साउंड के लिए आपको क्या क्या करना पड़ेगा, ये सारी चीज़ हम देखने वाले हैं। तो सारी चीज़ बताने वाला हूँ, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखते रहिएगा, कहीं भी स्किप मत करिएगा। तो यहाँ पर हम बात करेंगे Ahuja Lxa6000 amplifier, जो कि डुअल चैनल पावर एम्पलीफायर है। यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे ऊपर में अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर इनपुट हमें मिल जाता है, इनपुट सॉकेट वगैरह मिल जाता है, जैसे कि चैनल ए, चैनल बी, जहाँ कि आप, आप यहाँ पर देख सकते हो एक्सएलआर और यहाँ पर जैक पिन आपको लगाने के लिए मिल जाता है। वहीं अगर आप बीचों बीच देखते हो तो आपको मिलता है स्टेरियो मोड और पैरेलल मोड और ब्रिज मोड, मतलब कि यहाँ पर बीचों बीच आपको लिखा होता है मोनो मोड, वो आपका पैरेलल मोड है। उसके बारे में हम जानेंगे कि आपको कैसे कनेक्शन करना है। नीचे नीचे आप देख सकते हो चैनल ए चैनल बी का आउटपुट आपको मिल जाता है। नीचे और नीचे आप जाते हो तो यहाँ पर स्पीकॉन सॉकेट भी आपको मिल जाता है। तो यहाँ पर स्पीकॉन और टर्मिनल दोनों का यहाँ पर मिल जाता है। अगर आप वायर से कनेक्शन करना चाहते हो तो सीधे सीधे वायर से भी कनेक्शन कर सकते हैं। तो अब चलिए सीधे सीधे हम बात करेंगे कि एम्पलीफायर में हम पहले सेटिंग कैसे करेंगे। तो पहले हम यहाँ पर सेटिंग देख लेते हैं, कुछ बेसिक सेटिंग जो हमें करना पड़ेगा जो कि एम्पलीफायर के लिए सही रहेगा। सो यहाँ पर फर्स्ट में हम देखेंगे पहले स्टेरियो, ब्रिज और पैरेलल। तो यहाँ पर अगर आप स्टेरियो मोड में चलाते हो तो यहाँ पर आपका जो कनेक्शन है वो आपको कैसे करना पड़ेगा ये पहले आप ध्यान पे ध्यान से देखिएगा, नहीं तो अगर आप स्किप करते हैं तो हो सकता है कुछ छूट जाए। तो यहाँ पर अगर स्टेरियो मोड में अगर हम चलाते हैं तो यहाँ पर आपको कनेक्शन कैसे करना होता है ये आप पहले हम जान लेते हैं। तो यहाँ पर अगर आप स्टेरियो मोड में अगर आप इसको सेलेक्ट करते हो चैनल ए और चैनल बी, इनपुट आपको करना पड़ेगा। या तो आप जैक पिन से कर सकते हो, एक्सएलआर केबल से कर सकते हो, कोई से भी कर सकते हो जो आपके पास है। तो इसमें दोनों में आपको इनपुट करना होता है स्टेरियो मोड में। और नीचे आपका जो है channel A channel B output socket, जैसे कि स्पीकॉन के थ्रू आप कर सकते हो, डायरेक्ट केबल मतलब कि डायरेक्ट वायर भी लगा सकते हो। यहाँ पर आपको पोल मिल जाते हैं black red, channel one channel B दोनों का अलग अलग। तो यहाँ पर रेड और ब्लैक डायरेक्ट वायर भी लगा सकते हो। तो दोनों का यहाँ पर जो है सिंपल सा यहाँ पर फंडा है, आपको दोनों में इनपुट करना है, दोनों से आउटपुट लेना है। और अगर हम बात करते हैं यहाँ पर मोनो मोड, मतलब कि पैरेलल मोड में अगर हम चलाते हैं, मोनो मोड में चलाते हैं तो कैसे हम यहाँ पर कनेक्शन करेंगे। तो यहाँ पर बहुत ईजी है, सेम टू सेम आपका जो मोनो मोड में है अगर आप उसको सेलेक्ट करते हैं बीचों बीच तो आपको चैनल वन में इनपुट करना है।
और दोनों चैनल का जो है आउटपुट आपको लेना है। जैसे कि चैनल वन चैनल बी में आपको स्पीकर लगा सकते हो या फिर डायरेक्ट वायर भी लगा सकते हो। ये आपका जाएगा स्पीकर में, और जो मिक्सर से आएगा आपका जैक पिन आएगा या फिर एक्सएलआर आएगा। तो यहाँ पर चैनल वन में आपको लगाना है, चैनल बी में आपको नहीं लगाना है। ओनली एक केबल से ही आपका दोनों चैनल चलेगा और दोनों का आप, आप सेम टू सेम जैसे चलाते हो वैसे ही आपको चलाना है। बस इसमें अंतर ये रहेगा कि आपका चैनल बी में आपको इनपुट नहीं करना है। तो ये आपका जो है थोड़ा सा प्लस पॉइंट हो जाता है, मतलब कि और भी बहुत ज़्यादा एम्पलीफायर आप लगा सकते हो। और बात करेंगे अगर हम ब्रिज मोड में चलाते हैं तो उसका कनेक्शन हम कैसे करेंगे। तो यहाँ पर अगर ब्रिज मोड में आप चलाते हो तो यहाँ पर इसको हम ब्रिज मोड में सेलेक्ट करते हैं। अब यहाँ पर आपको कनेक्शन आपको कैसे करना है ये काफ़ी ध्यान से देखिएगा। तो यहाँ पर ब्रिज मोड में हम सेलेक्ट करते हैं तो हमें चैनल वन में इनपुट करना होता है। पहली फर्स्ट में आपको चैनल वन में इनपुट करना होगा। और जब आप स्पीकर को देंगे वायर, जैसे कि हम स्पीकर में लगाएंगे तो यहाँ पर आप देख देख रहे होंगे जैसे चैनल ए चैनल बी दोनों का जो रेड आपका मिल जाता है टर्मिनल सॉकेट। तो यहाँ पर चैनल वन का जो है आपका प्लस प्लस रहेगा, मतलब कि जो रेड पोल है वो आपका प्लस रहेगा, और जो चैनल बी का रेड वाला पोल है वो आपका रहेगा माइनस। और यहाँ पर आप देख ही सकते हो स्पेसिफिकेशन या फिर डिटेल्स यहाँ पर आपको मिल जाते हैं कि आपको ब्रिज मोड का जो है प्लस और माइनस कौन सा है। तो जो चैनल वन का रेड वाला है वो रहेगा प्लस, चैनल बी का जो रेड वाला पोल है वो रहेगा माइनस। तो यहाँ पर सीधे सीधे आप यहाँ पर वायर लगा सकते हो। चैनल वन का रेड में black wire sorry red wire लगाएंगे और चैनल बी के रेड पोल में ब्लैक वायर लगाएंगे। सिंपल सी बात, चैनल वन में अगर ब्रिज मोड के ऊपर आप यूज़ करते हो तो। और पहली बात, अगर आप ब्रिज मोड में चलाते हो Lxa6000 को तो आपका जो स्पीकर है उतने वोल्टेज का होना चाहिए, नहीं तो आपका स्पीकर जल सकता है। क्यों जल सकता है? क्योंकि इसका एट ओम्स के ऊपर, मतलब अगर आप एक स्पीकर चलाते हो एट ओम्स वाले तो लगभग चार हज़ार वाट का स्पीकर होना चाहिए। और अगर आप यहाँ पर दो स्पीकर चलाते हो मतलब फोर ओम्स के ऊपर, तो यहाँ पर तीन हज़ार वाट का प्लस तीन हज़ार वाट का दो बेस आप चला सकते हो इसमें, या फिर कुछ भी आप चला रहे हो तो यहाँ पर छः हज़ार वाट का यहाँ पर आपको पावर देगा एक ही वायर में। तो ये आपको ध्यान देना का मतलब ज़रूरत पड़ती है। तो ब्रिज मोड और बेसिक यहाँ पर जो है छोटे एम्पलीफायर में ज़्यादा यूज़ करते हैं, बड़े एम्पलीफायर में तो स्टेरियो और मोनो ही ज़्यादा यूज़ होता है। तो यहाँ पर आपका जो ब्रिज मोड का कनेक्शन है काफ़ी ईजी है, कर सकते हो, लेकिन थोड़ा सा डेंजर है। और यहाँ पर हम बात करेंगे अगर आप स्पीकॉन के थ्रू लगाना चाहते हो तो चैनल वन में ही आपको स्पीकॉन लगाना है और चैनल वन में मतलब चैनल ए में ही आपको इनपुट करना है। और ब्रिज मोड में अगर आप सेलेक्ट कर लेते हो तो, और यहाँ पर स्पेसिफिकेशन आपको मिल जाता है ब्रिज मोड का आपको कनेक्शन कैसे करना है स्पीकॉन का।
तो यहाँ पर आप देख सकते हो दो प्लस मतलब कि प्लस वायर लगेगा उसमें, और टू माइनस जो आपका स्पीकर में रहेगा उसमें आपका माइनस वाला केबल रखे मतलब वायर लगेगा। तो यहाँ पर आपको डिटेल दिया होता है पीछे, ध्यान से अगर आप देखेंगे तो डिटेल काफ़ी अच्छे से लिखा होता है एम्पलीफायर में कि आपको स्पीकॉन के, अगर आप स्पीकॉन के थ्रू लगाना चाहते हो तो कैसे लगाना है। और हम बात करेंगे कि और भी बहुत सारे सेटिंग हमें कैसे रखना है, जैसे कि सेंसिटिविटी हो गया, ग्राउंड हो गया, लो पास फिल्टर हो गया, ये सारी चीज़, क्लिपिंग, लिमिटर, ये सारी चीज़ हमें कैसे रखना है, कनेक्शन कैसे करना है। तो यहाँ पर हम पहले बात करेंगे ग्राउंड। तो ग्राउंड बेसिक यहाँ पर होता क्या है, अगर आप मान लेते हैं लाइव के लिए चला रहे हो, जैसे कि आप यहाँ पर एम्पलीफायर में आप लगाए हो, जैसे कि हम कह सकते हैं माइक, माइक्रोफोन वगैरह लगाए हो, और तो यहाँ पर आपको ग्राउंड ऑन रखना है। जैसे कि ऑफ भी रख ऑफ भी रखेंगे तो चलेगा, कोई दिक्कत नहीं उससे, लेकिन अगर हम ग्राउंड में रखते हैं तो जो आपका थोड़ा सा आवाज़ जो है वो काफ़ी अच्छा आएगा और ज़्यादा यहाँ पर सीटी वगैरह नहीं आएगा, क्योंकि एम्पलीफायर में सही एम्पलीफायर जब आप रखेंगे तो आपका ग्राउंड मतलब कि अर्थिंग के लिए होता है ग्राउंड, तो अर्थिंग आपको मिलेगा तो वहाँ पर से आपका जो है, जो आपका नॉइस होगा वो आपका मतलब रिमूव हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा, ज़्यादा नॉइस माइक में नहीं जाएगा। तो यहाँ पर ग्राउंड को आप ऑन रख सकते हो, डीजे में भी ऑन रख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, लाइव के लिए तो ऑन आप रखो ही रखो। और बात करेंगे सेंसिटिविटी के लिए, अगर आप सेंसिटिविटी के लिए आप फिर zero point seven seven five volt मतलब सबसे ऊपर में रखते हो तो आपको कम वॉल्यूम में ज़्यादा साउंड मिलेगा। और अगर आप नीचे रखते हो वन पॉइंट टू थ्री वोल्ट में अगर आप रखते हो तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा साउंड ज़्यादा खोलना पड़ेगा, तब आपको ज़्यादा साउंड मिलेगा। तो आप सबसे ऊपर में रखो zero point seven seven five volt में, काफ़ी अच्छा आपको कम साउंड में ज़्यादा मतलब कि कम वॉल्यूम में ज़्यादा साउंड आपको मिल जाएगा। और अगर हम बात करते हैं लो पास फिल्टर, जैसे कि आप यहाँ पर चैनल बी में लो पास फिल्टर आपको मिल जाता है, चैनल वन में भी मतलब चैनल ए में भी आपको लो पास फिल्टर मिल जाता है। तो यहाँ पर दोनों चैनल का आप यहाँ पर लो पास फिल्टर जैसे भी आपको सेट करना है कर सकते हो। जैसे कि मान लेते हैं अगर हम बेस चलाते हैं किसी भी मोड में, स्टेरियो या फिर मोनो, ब्रिज मोड के हम बात नहीं करेंगे क्योंकि यहाँ पर ब्रिज मोड का मैंने कनेक्शन आपको बता दिया है। तो यहाँ पर आप दूसरे एम्पलीफायर में भी आप चला सकते हो अगर आपके पास छोटा एम्पलीफायर है तो। तो यहाँ पर अगर FullSetting का वीडियो है तो मैं सभी चीज़ का अगर आपको सेटिंग बताऊंगा तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। हालांकि यहाँ पर वीडियो ज़्यादा लंबा हो जा रहा है, लेकिन यहाँ पर आपको जो सेटिंग बता रहा हूँ वो काफ़ी अच्छा और काफ़ी नॉलेज नॉलेज आपको मिलेगी। तो यहाँ पर अगर आप लो पास फिल्टर अगर आप यूज़ करते हो तो आप यहाँ पर जैसे कि मान लेते हो एम्पलीफायर में बेस चला रहे हो, दो बेस या फिर चार बेस जैसे भी आप चला रहे हो, कितने हज़ार वाट का उससे कोई फ़र्क नहीं है। तो यहाँ पर अगर आपके पास क्रॉसओवर नहीं है तो आप यहाँ पर काफ़ी अच्छा और काफ़ी बेस, ओनली बेस के लिए, मतलब अगर आप ओनली बेस निकालना चाहते हो तो यहाँ पर आप 80 हर्ट्ज में रख सकते हो या फिर 120 हर्ट्ज में रख सकते हो। मैं रिकमेंड करूँगा आपको 120 हर्ट्ज में रखिए, जो कि काफ़ी अच्छा रहेगा और काफ़ी अच्छा बेस भी आपको मिल जाएगा।
उसी हिसाब से आपको चैनल वन में भी मतलब कि मिल जाता है, दोनों चैनल में मिल जाता है। तो यहाँ पर बेस आप चलाते हो तो 120 हर्ट्ज में रखिए, लो पास फिल्टर को ऑन कर दीजिए, मतलब 120 हर्ट्ज में सेलेक्ट कर दीजिए। उसमें आपको कोई भी यहाँ पर क्रॉसओवर लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। उस वैसे ही आपको जो है आपको बेस का फ्रीक्वेंसी आपको मिलेगा, ओनली बेस ही आएगा और उसमें कोई भी आवाज़ या फिर कोई भी मिड फ्रीक्वेंसी वगैरह कुछ भी नहीं आएंगे आपको। काफ़ी अच्छा ओनली बेस और काफ़ी अच्छा वाइब्रेशन भी आपको मिल जाएगा। वहीं अगर हम बात करते हैं अगर आप क्रॉसओवर लगा के चलाते हो तो इसको हम कैसे सेट करेंगे, तो यहाँ पर अगर आप क्रॉसओवर में चलाते हो तो आपको इसको ऑफ रखना है, दोनों को आप ऑफ करके रखिए और क्रॉसओवर से जैसा भी आपको फ्रीक्वेंसी सेट करना है उस हिसाब से आप कर सकते हो। वहीं अगर हम बात करते हैं अगर हम एक चैनल में टॉप चलाते हैं एक चैनल में बेस, सो यहाँ पर जिस चैनल में आपको टॉप चलाना है उसको आप लो पास फिल्टर को ऑफ कर दीजिए और जिसमें आप बेस चला रहे हो उसको आप 120 हर्ट्ज में सेट कर दीजिए, जो कि काफ़ी अच्छा बेस आपको मिल जाएगा बिना किसी क्रॉसओवर के। और जो आपका लिमिटर है, लिमिटर को आप ऑन करके रखिए। कभी भी अगर आप ज़्यादा वॉल्यूम खोलते हैं तो लिमिटर आपका जो है आपका शो करेगा, मतलब कि जो आगे आपका क्लिपिंग होता है, रेड बत्ती होता है, वो आपका शो कर देगा। अगर आप ऑफ करके रखते हैं तो आपका शो नहीं करेगा, ज़्यादा साउंड खोलेंगे तभी करेगा। तो यहाँ पर आपका स्पीकर का वॉइस कॉइल डैमेज हो सकता है। तो यहाँ पर आप कम साउंड में चलाइए, काफ़ी अच्छा रहेगा और काफ़ी सेफ भी रहेगा। तो यहाँ पर लिमिटर को आप ऑन करके रखिए और यहाँ पर आप रीसेट का भी आपको मिल जाता है। यहाँ पर अगर आप जैसे कि ओवरलोड एम्पलीफायर हो जाता है तो यहाँ पर रीसेट आपको कर, मतलब रीसेट आप इस एम्पलीफायर को कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो है आपको जो है पीछे के सेटिंग काफ़ी अच्छे से बताने की कोशिश करी सारे चीज़, और भी कुछ अगर छूट रहा हो तो कमेंट में बताइए, मैं बताने की कोशिश करूँगा। और नीचे आप यहाँ पर जैसे कि आप देख ही सकते हो स्टीरियो मोनो मोड में जो है टू ओम्स से लेकर के फोर ओम्स और एट ओम्स के ऊपर आपको स्पीकर का सेटिंग कैसे करना है। वन प्लस में प्लस स्पीकर लगेगा, वन माइनस में माइनस का जो है आपका लगेगा वायर। सो यहाँ पर काफ़ी डिटेल आपको मिल जाता है पीछे बैक पैनल में, आप एम्पलीफायर के बैक पैनल में जितना भी यहाँ पर स्पेसिफिकेशन लिखे होते हैं, अगर आप सभी चीज़ को अगर अच्छे से पढ़ लेते हो या फिर अच्छे से देख के समझ लेते हो तो काफ़ी अच्छे से आपको पता चल जाएगा, सभी डिटेल्स यहाँ पर दिए होते हैं। तो आज के वीडियो में बस इतना ही था। वीडियो को लाइक Share जरूर करिएगा। चैनल में अभी तक नए हैं तो Subscribe करके बेल आइकन कॉल में सेट कर लीजिएगा, क्योंकि मैं डीजे से रिलेटेड ऐसे वीडियो अपलोड करता हूँ इस चैनल में। और वीडियो कैसा लगा वीडियो को नीचे कमेंट में बताइए, वीडियो कैसा लगा, किस टॉपिक पर चाहिए, कोई भी सुझाव या फिर कोई भी कमेंट हो तो वो जरूर बताइएगा। वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबा हो गया है लेकिन काफ़ी अच्छे से बताने की कोशिश करी। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।